चलिए राष्टे सिक्षानिती 2020 पर थोड़ी चर्चा करते हैं क्योंकि हालक अख़बारों में तो ये न्यूज था पहले से लेकिन हम देखते हैं कि इसका निचोड़ क्या है एनलाइस करने के बाद, विश्लिशट करने के बाद हम किस नतीजे पर पहुंचते हैं हाली में मुदी जी ने ये जो शिक्षानिती लाई है उसमें कहीं न कहीं शिक्षा पर व्यापक चर्चा आरम हो गई है और शिक्षा के समन्द में गांधी जी का एक तात्पर या आप लोगों ने जो भी शिक्षा से जुड़े हुए हैं वो जानते हैं बालक और منुष्य के मन, सरीर और आत्मा का विकास करना सरวांगल विकास करना, सर्वक्रिस्ट विकास करना साथी स्वामी वीवेकानन का कहाना था कि मनुष्य की अंतर नित पूड़ता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा इन्ही सब चर्चाओं की मधिय हम देखेंगे कि 1986 की सिक्षा नीती में ऐसी क्या कम्या रह गई थी जीने दूर करने के लिए नई शिक्षा नीती को लाने की अबशकता पड़ी साथी क्या यह नई शिक्षा नीती उन उदेशियों को पूरा करने में सक्षम होगी जिसका स्वप्न मात्मा गांधी और स्वामी भी वेकानन देखा करते थे तो आईए बात करते हैं सबसे पहले शिक्षा क्या है इस पर गोर का नावश्चक है शिक्षा का साब्दिकर्थ होता है सीखने और सिखाने की क्रिया पर तो आगर इसके ब्यापा करत को देखे तो शिक्षा किसी भी समाज में निरंतर चलने वाली सामाजिक प्रक्रिया है जिसका कोई उद्दिश्य होता है और जिससे मनुस्य की आंतरिक शुक्तियों का विकास और ब्यवहार को परिश्कृत किया जता है शिक्षा द्वारा ग्यानियुम कोशल के ब्रिद्धी पर मनुस्य को युग्या नागरिच बनाया जता है गोड़ तलबी की नई शिक्षा निती 2020 की भोषड़ा के साथ ही मान औस संसाधन विकास नंतराले का नाम बदल कर शिक्षा मंतराले कर दिया गया है और इस नीती द्वारादेश में स्कूल हैं उच्य शिक्षा में परिवर्दन कारी सुधारों की अब इक्षा की गई है तो अब जो HRD मिनिस्ट्री है उसका नाम बदल कर कर दिया गया है शिक्षा मंत्राल है सबसे महत्वपूर्ड क्या है इस सिक्षानिती में महत्वपूर्ड जो है 1986 के सिक्षानिती में जो संस्थोधन किये गए थे 1992 में किये गए थे कस्तूरी रंगण के क assist Då हाडी समिथी की इनूसार नाई शिक्षानिती का अगर आपके हैं लक्ष है, वो लक्ष है सकल नामंकर अनुपात, GER को, ठीक है, ग्रॉस इन्रोल्मेंट रिशियो को 100% तक लाना कब तक? 2020 से लेकर 2030 तक 100% GER लाने की ववस्ता इस योजना के अंतरगत है, या इस निती के अंतरगत की गई है, या इस सिक्षा निती में केंद्र वह सरकार के सहयोग से सिक्षा चेतबर GDP के 6 प्रतिशत हिस्से के सारवजनिक बैकल लक्ष रखा गया है, यानि कि सकल GDP के 6 प्रतिशत श करश होगा, ने सिक्षा निती के जो मुख्य बिंदू हैं वो है 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4, इस framework को आपको याद रखना होगा, कि 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 है क्या, तो ये 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 और जो है, 3 से 18 वर्स के आयू के बच्चों को अपने अंदर समलित करता है, पहल बच्चे का जो admission है, pre-primary और class 1, 2, standard 1 और 2 को इसके अंतरकत समलित किया गया है, यानि कि 3 वर्ष की आयू में बच्चे का admission हो जाएगा और वो class 1, 2 तक पहुच जाएगा, यानि कि play वे और yalkeji, ukg के बाद, first and second, standard में वो पहुच जाएगा, ये होगा, पहले 5 प्लस प्लस का definition, पहले 5 का व्याख्या, कि जो 5 है न, उस 5 का मतलब हो गया, कि pre-primary के 3 साल, play वे, nursery भोलते हैं इसको, lkg, ukg, जो आज-कल का चल रहा है, तो इस में, 5 में ये शमलित किया गया है, pre-primary के 3 साल, और 2 साल, 2 year, वो बच्चे का first and second, standard, then आता है 5 प्लस 3, 3, ये 3 क्या है, अगला 3 जो ये, class seconds लेके, plus fifth प्लस पक पहुँच जाएगा, बच्चा, यहां कि जो primary का level है, वो निकल जाएगा, उसका, उसको क्यों से stage यागा है, pre-primary stage, pre-primary stage, प्लस फाइब के लिए कहा गया है और प्लस थ्री के लिए कहा गया है प्री परट्रीज स्टेज जो कि फिफ्ट क्लास तक के लिए बच्चा पढ़ाई करने शुका होगा और उसके बाद का थे रियर आपको पता है क्लास सिक्ष्वन और एर्थ के लिए है जिसे हम मध्या स्टेज जो जाएगा फोर इयर का जो कि 9, 10, 11 और 12 के लिए होगा तो यह था आपका NEP 2020 के बारे में ही ठीक है बुन्यादी सक्षरता और संख्यात्मक ज्यान पर एक राश्टी एमिशन है इसका नाम दिया गया NMFLN के स्थापना का प्रस्तावत किया गया इसके आधार भूत कौशल सुनिश्चित किया जाएगा तो 2020 से 25 तक क्या किया जाएगा और 2020 से 2030 तक क्या किया जाएगा ये चीज़े आपको ध्यान में रखनी होगी एक बार फिर से आप इसको रिवाइज करके देख लीजिए और सारे चीज़े समझ लीजिए भाशाई भी आधी जी का सपना भी हुआ करता था कच्छा आठमी के आगे बच्चे को बिकल्प दिये जाएंगे डेसरे आपसन दिये जाएंगे वार्थिक नॉलेज बवसाइक नॉलेज ठीक है डिजिटल नॉलेज ले सकता है चेत्र बदल सकता है ऐसा नहीं कि पिछले नियमों की तर अरौरा, हाइ स्कुल, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स ही बस तो तीन विकल्प मिलते थे तो इन विकल्पों पे विचार किया गया और इन विकल्पों को बढ़ाया गया है साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स के अतरिक्त भी अन्य चीज़े हैं जो कच्छा आर्ट के बाद ही बच्चों को विकल्क के तौर पर सामने रखा जाएगा शारिक सिक्छा पर ध्यान देना है इस्कूल, खेल-कूद, यूग, नृत या मार्शल आर्ट जैसी बातों पर भी ध्यान देना है शारिक सिक्छा में नई चीज़े जुड़ी हुई है ये पाठिकरम और मुल्यांकन की अगर बात करें तो पाठिकरम का मुल्यांकन केशिद होगा शाइक्षिक पाठिकरम में व्यवसाइक सिक्छा को सामिल कर दिया गया ये कि NCRT द्वारा इसकुली सिक्छा के लिए राष्टी पाठिकरम वरूप रहा N.C.F तैयार की जाएगी ठीक है क्लास 10 और 12 की परिक्षाओं में बिदलाव किया जाएगा परिक्षाओं में व्यवस के समेस्टर या बहुवेकल्प ये परश्ण आदी जैसे सुधारों को सामिल किया जा सकता है वहाँ पे भी समेस्टर प्रदान लाई जा सकती ये क्लास 10 और क्लास 12 के लिए परख नाम का एक संस्था बनेगा जो राश्टी ये आकलन केंद्र नेशनल असेस्मेंट सेंटर की स्थापना की जाएगी और चात्रों की प्रकती के मुल्यांकन तर्था चात्रों को उनके भाविस से जुड़े निरड़े लेने में सहायता परदान करने के लिए क्रित्रे मुद्धिमत्ता आर्टिफिसल इंटेलिजेंस ए आई ए आई का बहुत ही चर्चा चल रही है तो ए आई को भी इसमें सम्लित किया जाएगा इस पर आधारित सॉफ्ट्वेर होंगे और इन सॉफ्ट्वेरों के तुरू मल्यांकन किया जाएगा शिक्षकों के नियुक्ति में प्रभावी और पारदर्शी प्रक्रिया का पालन तता समय समय प्रकिये गए कारे प्रदर्शन आकलन के आधार पर पदोनती यानि शिक्षकों का जो भी होगा पारधर्शी प्रक्रिया से भर्धिया होंगी और इन भर्धियों के बाद अगर ये कारे कर रहे हैं तो इनके कारियों का प्रधर्शन का एक आकलन एक assessment होगा और उस assessment के अनुसार उनको प्रदोनती दी जाएगी 2022 तक शिक्षकों के लिए राश्टी ये व्यवसाइक मानक NPST का विकास किया जाएगा 2022 तक शिक्षकों के लिए राश्टी ये व्यवसाइक मानक का विकास NC8 के पाथ कर्म के अधर पर अध्यापक सिक्ष है तो राश्टी पाथे जाजा की रूप रिखा NCFTE का अभिकास किया जाएगा और 2030 तक अध्यापन के लिए निउन्तम डिग्री योगिता चर्तूत वर्षी 1-1 कृट 28 डिग्री का होना निमारी किया जाएगा चार वर्षी का जो 1-2 कृट 28 की डिग्री होगी उसको अनिवार किया जाएगा शिक्षक बनने के लिए तो शिक्षक सिक्षड में भी सोधार किया जाएगा अन्य प्राविधानों को देख लीजी आप एम्फिल कारिक्रम को समाप्त कर दिया गया ने शिक्षक के तहत एम्फिल नाम को कोई कारिक्रम नहीं होगा आकेडमिक बैंक औफ क्रेडित दिया जाएगा ताकि अलग-अलग संस्थाण में छात्रों के प्रजर्शन की आधर पर उन्हें डिगरी पर दन कि जा सके डिजिटल रूप से सुरुशित रखने के लिए एक एक आकेडमिक बैंक आफ क्रेडिट दिया जाएगा उच्छर संस्थानों को राष्टी उच्छ सिक्छायो की स्थापना की भी बात चल रही है यह क्या होगा यह एक सिक्छा सहीट उच्छ सिक्छा छेतर के लिए एक नियामक का कारे करेगा मतलब की प्रैम्डी से लेकर हाएर तक N.C.E.R.C. के नाम से जाना जाएगा सामन शिक्षा परिशत राश्टिय प्रत्यायन परिशत N.A.C. और राश्टिय उच्छतर शिक्षा अनुदान परिशत Higher Education Grant Council यह निकाए कालेजों विश्विद्यालों करें बित्त पोश्र का कारिया अप करेगी तो गोरतलवे की बरतमान में उच्छ शिक्षा निकायों का बिरिमें UGC करती है, अकिलवारती परिशत करती है और राश्टिय उच्छा परिशत निकायों के मादम से किया जाता है लेकिन देश में IIT और IIM के समकक्ष बैश्विक मानकों के मेरू की स्थापना की जाएगी मेरू क्या है IIT और IIM के समकक्ष बैश्विक मानकों के बहु विश्विक शिक्षा निकायों के लिए भी अलग से प्राविदान है, डिजिटल सिक्षा से सम्मनित भी प्राविदान है, राश्टि शैक्षिक प्रवदोग की मन्च की स्थापना की जाएगी जो फोरम होगा, इस फोरम के थरू हम शिक्षड मुल्यांगन, योजना, प्रशाषन कैसी क्रियाओं को करेंगे तो आप देख सकते हैं 1986 में आप रेश्विक ब्लैक बोड़ आया था अब इसमें धेर सारे बदलाओं की जा रहा है इन बदलाओं की बारे में आपको अवेरनेस होनी चाहिए तो इस अवेरनेस के लिए मैं ये वीडियो बनाया है बाकी चीजे आप देख सकते हैं अब अगर ऐसी चीजे पढ़ना चाहते हैं